Hello and welcome to Testbook super coaching. FCI यानी फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया समय समय पर अलग अलग कई तरह के नोटिफिकेशन रिलीज करता है और अब इंतजार हो रहा है fci के अगले नोटिफिकेशन का। चर्चाएं चल रही हैं कि बहुत जल्द जो है fci में नया नोटिफिकेशन आ सकता है, तो हम यही चीज आज डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। और जिस नोटिफिकेशन की हम बात करेंगे वो है fci AG3 यानी असिस्टेंट ग्रेड 3। नोटिफिकेशन कब आएगा AG3 का, कितनी पोस्ट होंगी टोटल, एग्जाम जो है वो कब तक हो सकता है, एज लिमिट और क्वालिफिकेशन क्या होगी, exam pattern Syllabus क्या रहने वाला है और क्या होती है सैलरी, ये सारी चीजें इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आप वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि आपके जो बाकी साथी हैं उन तक ये वीडियो पहुंच पाए और उनको भी पूरी जानकारी यहाँ पर fci ag 3 के बारे में मिल पाए। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और जानते हैं यहाँ पर डिटेल में। सबसे पहले नोटिफिकेशन की बात करेंगे। तो देखिए पिछले नोटिफिकेशन जो है fci ag 3 के वो आपके कब कब आए थे? 2013 में, 2015 में, 2019 में, 2022 में। यानी अगर आप इस पैटर्न को देखेंगे तो fci जो है वो नोटिफिकेशन 2 या 3 साल के अंतराल पर रिलीज कर रहा है, ठीक है, 13 से 15, 19, 22, ठीक है। तो यहां पर आप मान के चलिए कि पिछला नोटिफिकेशन आए हुए 2 साल से ऊपर का समय बीत चुका है, यानी कहीं ना कहीं अब जो नए नोटिफिकेशन को लेकर चर्चाएं चल रही हैं उसमें सच्चाई है, उसमें हकीकत है, ठीक है। तो नया नोटिफिकेशन बहुत जल्द देखने को मिल सकता है, ये चीज आप मान के चलिए, ठीक, ठीक है। कब तक आ सकता है? तो जो अब तक की जानकारी है उसके अनुसार fci ag 3 का अगला नोटिफिकेशन या जो नया नोटिफिकेशन है वो इस साल के अंत तक यानी दिसंबर 2024 तक आने की संभावना है। दिसंबर 2024 तक जो है वो आपको fci ag 3 का नया नोटिफिकेशन जो है वो देखने को मिल सकता है। ऐसी चर्चाएं चल रही है, ऐसी जानकारी जो है वो निकलकर सामने आ रही है। अब बात करते हैं कि वैकेंसीज क्या रह सकती हैं। तो आरटीआई में एक सवाल का, आरटीआई में जो सवाल पूछा गया था उसके जवाब में यहाँ पर जो वर्तमान परिस्थिति है वैकेंसी की यहाँ पर 30 जून तक वो बताई गई थी, जो कुछ इस तरह से थी कि देखिए कैटेगरी 3 में जो है 30 जून तक इतनी वैकेंसीज है। अब इसमें आपको देखिए असिस्टेंट ग्रेड 3 देखना है सिर्फ, ठीक है। असिस्टेंट ग्रेड 3, कैटेगरी 3 में कई तरह की वैकेंसी आती है, आपको क्या देखनी है असिस्टेंट ग्रेड 3, जैसे ये है, ये है, ये है, ये वैकेंसीज आपको जो है वो देखनी है, ठीक है। तो यहां पर आप देखेंगे 30 जून तक का है, इसमें जो है वैकेंसी आगे जाके और इंक्रीज हो सकती है। तो अभी तक का जो नंबर है उसके अनुसार आप मान चलिए कि अप्रोक्स चार हजार, फोर थाउजेंड वैकेंसीज आपको देखने को मिल सकती हैं fci ag 3 में। ये नंबर आगे जाके और इंक्रीज हो सकता है। अगर आप 2019-22 में भी देखेंगे तो वैकेंसीज जो है 5000, अ, 6000 इस तरह से वैकेंसीज जो है वो आपको देखने को मिली थी। तो इतनी ही वैकेंसीज आती हैं, 5000 के आसपास जो है वैकेंसीज यहाँ पर देखने को मिलती हैं FCI AG 3 में, और ये नंबर जो है कम नहीं होगा बल्कि इंक्रीज ही हो सकता है। तो 5000 वैकेंसीज, 4000 वैकेंसीज जो है वो आप मानकर चलिए कि आपको देखने को मिलेंगी। ठीक है, क्लियर है। अब बात करते हैं कि एग्जाम कब तक हो सकता है। तो अगर आप पैटर्न देखेंगे एग्जाम का भी, तो FCI जो है वो नोटिफिकेशन रिलीज होने के बाद जो फेज वन का एग्जाम है वो लगभग तीन महीने के अंतराल पर कराता है। ठीक है, यानी अगर आपका नोटिफिकेशन जनवरी में आया है तो आपका एग्जाम जो है अप्रैल में होगा। ठीक है, चौथे महीने में। ठीक है, तो अगर आपका नोटिफिकेशन दिसंबर तक आता है तो मार्च 2025 में जो है वो आपका फेज वन का एग्जाम जो है वो कंडक्ट होने के चांस हैं, यानी आपका एग्जाम जो है वो नब्बे सौ दिन के अंदर हो जाएगा, यानी मार्च 2025 में जो है वो आपके एग्जाम की संभावना बन रही है। क्लियर है। आगे और बात करेंगे इसी नोटिफिकेशन के बारे में, लेकिन उससे पहले बता दूं कि आपके एग्जाम प्रिपरेशन में आपका साथ निभाने के लिए सुपर कोचिंग लेकर आए एक शानदार ऑफर जिसका नाम है सफलता का सफर, जहां पर सभी सुपर कोचिंग यहां पर आपको मिनिमम प्राइस पर मिल रही है। जैसे आपका SSC CGL guaranteed selection programme 2025 जो है वो आपको 15 मंथ के लिए सिर्फ 2308 रुपए मिल रहा है। बाकी सभी सुपर कोचिंग में आपको मिनिमम प्राइस पर मिल रही है। किसी भी सुपर कोचिंग में आप एनरोल कर रहे हो, चाहे वो एसएससी हो, बैंकिंग हो, रेलवे हो, कोई भी सुपर कोचिंग हो, आपको सिर्फ ये कूपन कोड लगाना है। कूपन कोड क्या है? Anurag, A N U R A G. इस कूपन कोड का आपको इस्तेमाल करना है, आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, एलिजिबिलिटी की बात करें तो आप देखिए एज लिमिट यहाँ पर जो AG 3 हिंदी स्ट्रीम है उसमें 28 साल है और बाकी सभी में 27 साल एज लिमिट यहाँ पर रखी गई है। ठीक है, क्वालिफिकेशन की बात करें तो जनरल और डिपो में जो है आपने ग्रेजुएशन किया हो और कंप्यूटर में आपके पास प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए। अकाउंट्स में अगर बात करें तो आपने बीकॉम किया हो और कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी आपके पास होनी चाहिए। टेक्निकल में आपने एग्रीकल्चर में डिग्री ली हो, चाहे वो बीटेक हो या उसके समकक्ष कोई डिग्री हो, ठीक है, और कंप्यूटर की नॉलेज आपको पास होनी चाहिए। ठीक है, ये आपकी क्वालिफिकेशन है। यानी जनरल और डिपो वाले जो हैं वो नॉर्मल ग्रेजुएट जो अगर है वो अप्लाई कर सकते हैं, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए। क्लियर है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो दो फेज होते हैं। फेज वन सभी के लिए कॉमन है, फेज टू जो है उसमें आपके दो पेपर होते हैं। पेपर वन जो है वो कॉमन है, ठीक है, और पेपर टू जो है वो आपके स्ट्रीम का होता है। लेकिन जो जनरल और डिपो वाले हैं वो नॉर्मल ग्रेजुएट है तो उनको पेपर टू नहीं देना है, उनके लिए सिर्फ पेपर वन है और पेपर वन सभी के लिए कॉमन है। और जो बाकी सारी पोस्ट है उसमें आपका पेपर टू भी क्लियर होता है। ठीक है, तो बाकी सारी पोस्टों को पेपर वन और पेपर टू दोनों ही देने होंगे, लेकिन जनरल डिपो वालों को सिर्फ पेपर वन देना होगा। ठीक है, exam pattern जानते हैं तो फेज वन जो है उसमें आपके चार सब्जेक्ट आते हैं। इंग्लिश 25 सवाल 25 नंबर के 15 मिनट का टाइम मिलता है, रीजनिंग 25 सवाल 25 नंबर के 15 मिनट का टाइम मिलता है, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड 25 सवाल 25 नंबर के 15 मिनट का टाइम मिलेगा, जनरल स्टडीज के 25 सवाल 25 नंबर के 15 मिनट का आपको समय दिया जाता है। ठीक है, टोटल 100 सवाल 100 नंबर और 60 मिनट यानी एक घंटे का समय आपको मिल रहा है।
पेपर वन जो है फ़ेज़ टू का वो कॉमन रहेगा, जैसे मैंने आपको बताया। इसमें भी आपके चार सब्जेक्ट जो फ़ेज़ वन में थे वही है, बस आपका जनरल स्टडीज जो है वो यहाँ पर 45 नंबर का होगा, क्योंकि इसमें साइंस कंप्यूटर वगैरह जो है वो यहाँ पर ऐड हो गए हैं। बाकी सब कुछ सेम है। टोटल 120 सवाल आएँगे, 120 नंबर के 90 मिनट का डेढ़ घंटे का समय दिया जाएगा। सेक्शनल टाइमिंग यहाँ पर रहती है। अब बात करते हैं Syllabus की, ठीक है। पेपर टू भी बता देता हूँ फ़ेज़ टू का। पेपर टू जो है वो प्रोफेशनल लैंग्वेज का होता है, साठ क्वेश्चन आएँगे, 120 नंबर के 60 मिनट का समय दिया जाएगा। Syllabus की बात करें तो सबसे पहले इंग्लिश की बात करते हैं, तो इंग्लिश में आपका रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन जो है वो आपको देखने को मिलेगा। क्लोज टेस्ट पर जो है वो क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। आपके फिलर्स आते हैं, सेंटेंस एरर्स आता है, वोकैब बेस्ड क्वेश्चन जो है वो आपको देखने को मिलेंगे, सेंटेंस इंप्रूवमेंट पर सवाल आते हैं, जंबल्ड और पैराग्राफ सेंटेंसेस जो है वो आपके आते हैं, पैराग्राफ फिलर्स जो है वो आपको देखने को मिलेंगे, पैराग्राफ कंक्लूजन जो है वो आपके आते हैं, पैराग्राफ सेंटेंस रीस्टेटमेंट जो है उन पर बेस्ड क्वेश्चंस आपके आते हैं। रीजनिंग में बात करें तो आपके पजल्स आते हैं, सिटिंग अरेंजमेंट आता है, डायरेक्शन सेंस पर सवाल आते हैं, ब्लड रिलेशन पर सवाल आते हैं, स्लोगिज्म आता है, ऑर्डर एंड रैंकिंग पर सवाल आते हैं, कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, मशीन इनपुट एंड आउटपुट पर सवाल आते हैं, इनइक्वालिटीज पर सवाल आते हैं, अल्फा न्यूमेरिक सिंबल सीरीज पर सवाल आते हैं, डाटा सफिशिएंसी पर बेस्ड क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, लॉजिकल रीजनिंग आता है, पैसेज इन्फ्रेंस आते हैं, स्टेटमेंट एजम्पशन आता है और कंक्लूजन पर बेस्ड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। ये आपका रीजनिंग का Syllabus रहता है। फिर आपका आता है न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड। इसमें देखिए आपके डाटा इंटरप्रिटेशन यानी डीआई पर बेस्ड सवाल आते हैं, इनइक्वालिटीज, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस आपकी आती हैं, नंबर सीरीज पर आपके क्वेश्चंस आते हैं, अप्रोक्सीमेशन एंड सिंप्लीफिकेशन पर सवाल आते हैं, डाटा सफिशिएंसी पर क्वेश्चंस आते हैं, मिसलेनियस अर्थमेटिक प्रॉब्लम्स पर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, एचसीएफ एंड एलसीएम पर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस पर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, एजेस पर प्रॉब्लम आती है, वर्क एंड टाइम पर क्वेश्चंस जो है वो आपको देखने को मिलते हैं, स्पीड, डिस्टेंस एंड टाइम पर सवाल आते हैं, प्रोबेबिलिटी आता है, मेंसुरेशन पर सवाल आते हैं, परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन पर बेस्ड क्वेश्चंस जो है वो आपको देखने को मिलते हैं, एवरेज पर आपको सवाल देखने को मिलते हैं, रेशियो एंड प्रोपोर्शन पर सवाल आते हैं, पार्टनरशिप आता है, problem on boats and stream पर आते हैं आपके क्वेश्चंस, ट्रेन्स पर बेस्ड प्रॉब्लम आती है, मिक्सचर एंड एलिगेशन पर सवाल आते हैं। जनरल स्टडीज में आपका जनरल साइंस आता है, करंट अफेयर्स यानी देश और दुनिया में जो हाल फिलहाल में घटित हुआ है उस पर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, इकोनॉमिक्स पर सवाल आते हैं, ज्योग्राफी आता है, हिस्ट्री आता है, awards and honours, days and events, appointments, इन सब पर बेस्ड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। करंट अफेयर्स में सब कुछ आपका आ जाता है, यहाँ पर वो क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे। ये आपका Syllabus होता है और बाकी आपका जो फ़ेज़ टू का पेपर टू जो है उसमें आपकी प्रोफेशनल लैंग्वेज आती है। अब बात करते हैं कि सैलरी जो है वो क्या रहती है।
तो 28,200 आपको बेसिक पे मिलती है। इस बेसिक पे के ऊपर आपको कई सारे अलाउंसेस मिलते हैं, जिसमें बेसिक अलाउंसेस क्या है, आपका डियरनेस अलाउंस, महंगाई भत्ता, हाउस रेंट अलाउंस और कैफेटेरिया अलाउंस, ये आपके बेसिक अलाउंसेस हैं। ग्रॉस सैलरी जो है वो आपकी लगभग पचास हजार बनती है और जो रूल्स होंगे उसके अकॉर्डिंग आपके डिडक्शंस भी यहाँ पर होंगे। सैलरी बहुत अच्छी है, बहुत शानदार सैलरी यहाँ पर आपको मिलने वाली है, ठीक है। और ये डीए वगैरह तो समय समय के साथ बढ़ते रहते हैं, ठीक है। जब तक आपकी ज्वाइनिंग की बात आई तब तक सैलरी और आगे निकल जाएगी। क्लियर है? तो यहाँ पर हमने सारी चीजें डिस्कस कर ली। सुपर कोचिंग में कैसे एनरोल करना है वो मैं आपको बता देता हूं। जैसे एसएससी की बात कर रहे हैं तो जैसे मान लो आपको SSC CGL guarantee selection programme में एनरोल करना है तो आपको क्या करना है डिस्काउंट के लिए, आपको बस अप्लाई कूपन में जाना है, कूपन कोड लगाना है आपको Anurag, A N U R A G. ये कूपन कोड लगाते हैं आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। 2308 में आपको 15 महीने का मिल रहा है, बुक्स के साथ 18 महीने का जो है वो आपको मिल रहा है 2899 में। क्लियर है? सारी चीजें हमने डिस्कस कर ली है। सेशन को, वीडियो को अब यहाँ पर खत्म करेंगे। बहुत जल्द आपसे फिर मुलाकात होगी। टिल देन आप लोग अपनी एग्जाम प्रिपरेशन और अपडेट के लिए सुपर कोचिंग के साथ बने रहिए।